संक्षिप्त महाभारत के आदि पर्व में परीक्षित की मृत्यु का कारण। श्री शौनक जी ने कहा सूर्यनंदन राजा जन्मेजय ने उतंक की बात सुनकर अपने पिता परीक्षित की मृत्यु के संबंध में जो पूछताछ की थी, उसका आप विस्तार से वर्णन कीजिए। तो उग्र श्रवा जी ने कहा, राजा जन्मेजय ने अपने मंत्रियों से पूछा कि मेरे पिता के जीवन में कौन सी घटना घटित हुई? उनकी मृत्यु किस प्रकार हुई थी? मैं उनकी मृत्यु का वृत्तांत सुनकर वही करूँगा जिससे जगत का लाभ हो। तो मंत्री ने कहा, महाराज, आपके पिता बड़े धर्मात्मा, उदार और प्रजापालक थे। हम बहुत संक्षेप से उनका चरित्र आपको सुनाते हैं। आपके धर्मज्ञ पिता मूर्तिमान धर्म थे। उन्हें धर्म के अनुसार अपने कर्तव्य पालन में संलग्न चारों वर्णों की प्रजा की रक्षा की थी। उनका पराक्रम अतुलनीय था, वह सारी पृथ्वी की ही रक्षा करते थे। ना उनका कोई द्वेषी था और ना वे ही किसी से द्वेष करते थे। वे सब के प्रति समान दृष्टि रखते थे। उनके राज्य में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र सभी प्रसन्नता के साथ अपने अपने कर्म में लगे रहने वाले थे। विधवा, अनाथ, लंगड़े, लूले और गरीबों के खान पान का भार उन्होंने अपने ऊपर ले रखा था। उनकी प्रजा रिष्ट पुष्ट रहती थी। वे बड़े ही श्रीमान और सत्यवादी थे। उन्हें कृपाचार्य से धनुर्वेद की शिक्षा प्राप्त की थी। भगवान श्री कृष्ण आपके पिता के प्रति बड़ा प्रेम रखते थे। विशेष क्या, वे सभी के प्रेम पात्र थे। कुरुवंश के परीक्षण होने पर उनका जन्म हुआ था, इसी से उनका नाम परीक्षित हुआ। वे राजधर्म और अर्थशास्त्र में बड़े कुशल थे। वे बड़े बुद्धिमान धर्म से भी जितेंद्रिय और नीति निपुण थे। उन्हें साठ वर्ष तक प्रजा का पालन किया। इसके बाद सारी प्रजा को दुखी करके वे परलोक सिधार गए। अब ये राज्य आपको प्राप्त हुआ है। जनमेजय ने कहा, मंत्रियों, आप लोगों ने मेरे प्रश्न का उत्तर तो दिया ही नहीं। हमारे वंश के सभी राजा अपने पूर्वजों के सदाचार का ध्यान रखकर प्रजा के हितैषी और प्रिय होते आए हैं। मैं तो अपने पिता की मृत्यु का कारण जानना चाहता हूँ। तो मंत्रियों ने कहा, महाराज, आपके प्रजापालक पिता महाराज पांडु की तरह ही शिकार के प्रेमी थे। उन्हें सारा राज्य कार्य हम लोगों पर छोड़ रखा था। एक बार वे शिकार खेलने के लिए वन में गए हुए थे। उन्हें बाण से एक हरिन को मारा और उसके भागने का उसका पीछा किया। वे अकेले ही पैदल बहुत दूर तक वन में हरिन को ढूंढते हुए चले गए, परंतु उसे पा नहीं सके। वे साठ वर्ष के हो चुके थे, इसलिए थक गए, उन्हें भूख भी लग गई। उसी समय उन्हें एक मुनि का दर्शन हुआ। वे मुनि थे। उन्होंने उन्हीं से प्रश्न किया, परंतु वे कुछ नहीं बोले। उस समय राजा भूखे और थके मांदे थे, इसलिए मुनि को कुछ न बोलते देखकर क्रोधित हो गए। उन्होंने ये नहीं जाना कि ये मुनि है।
इसलिए उनका तिरस्कार करने के लिए धनुष की नोक से मरा हुआ सांप उठाकर उनके कंधे पर डाल दिया। मोनी मुनि ने राजा के इस कृत्य पर भला बुरा कुछ नहीं कहा। वे चुपचाप शांत भाव से बैठे रहे। राजा ज्यों के त्यों वहाँ से उल्टे पाँव राजधानी में लौट आए। मुनि ऋषि शमीक के पुत्र का नाम था श्रृंगी। वे बड़ा तेजस्वी और शक्तिशाली था। जब महातेजस्वी श्रृंगी ने अपने सखा के मुँह से यह बात सुनी कि राजा परीक्षित ने मौन और निश्चल अवस्था में मेरे पिता का तिरस्कार किया है तो वह क्रोध से आग बबूला हो गया। उसने हाथ में जल लेकर आप, आपके पिता को शाप दिया। जिसने मेरे निरपराध पिता के कंधे पर मरा हुआ सांप डाल दिया है, उस दुष्ट को तक्षक नाग क्रोध करके अपने विष से सात दिन के भीतर ही जला देगा। लोग मेरी तपस्या का बल देखें। इस प्रकार शाप देकर श्रृंगी अपने पिता के पास गया और सारी बात कह सुनाई। शमीक मुनि ने यह सब सुनकर अच्छा नहीं समझा तथा आपके पिता के पास अपने शीलवान एवं गुणी शिष्य गौरमुख को भेजा। गौरमुख ने आकर आपके पिता से कहा, हमारे गुरुदेव ने आपके लिए संदेश भेजा है कि राजन, मेरे पुत्र ने आपको शाप दे दिया है, आप सावधान हो जाइए। तक्षक अपने विष से सात दिनों के भीतर ही आपको जला देगा। आपके पिता सावधान हो गए। सातवें दिन जब तक्षक आ रहा था, तब उसने कश्यप नामक ब्राह्मण को देखा। उसने पूछा, ब्राह्मण देवता, आप इतनी शीघ्रता से कहाँ जा रहे हैं और क्या करना चाहते हैं? तो कश्यप ने कहा, जहाँ आज राजा परीक्षित तो तक्षक सांप जलावेगा, वहीं जा रहा हूँ। मैं उन्हें तुरंत जीवित कर दूँगा। मेरे पहुँच जाने पर तो सर्प उन्हें जला भी नहीं सकेगा। तक्षक ने कहा, मैं ही तक्षक हूँ। आप मेरे डसने के बाद उस राजा को क्यों जीवित करना चाहते हैं? मेरी शक्ति देखिए, मेरे डसने के बाद आप उसे जीवित नहीं कर सकेंगे। यह कहकर तक्षक ने एक वृक्ष को डस लिया। उसी क्षण में वृक्ष जलकर खाक हो गया। काश्यप ब्राह्मण ने अपनी विद्या के बल से उस वृक्ष को उसी समय हरा भरा कर दिया। अब तक्षक ब्राह्मण देवता को प्रलोभन देने लगा। उसने कहा, जो चाहो मुझसे ले लो। ब्राह्मण ने कहा, मैं तो धन के लिए वहाँ जा रहा हूँ। तक्षक ने कहा, तुम उस राजा से जितना धन लेना चाहते हो मुझसे ले लो, यहीं से लौट जाओ। तक्षक के ऐसा कहने पर काश्यप ब्राह्मण मुँह मांगा धन लेकर लौट गए। इसके बाद तक्षक छल से आया और उसने आपके महल में बैठे एक अहम सावधान धार्मिक पिता को विष की आग से भस्म कर दिया। तदंतर आपका राज्याभिषेक संपन्न हुआ। यह कथा बड़ी दुखद है।
फिर भी आपकी आज्ञा से हमने ये सुना दिया है, तक्षक ने आपके पिता को डसा है और उत्तंक ऋषि को भी बहुत परेशान किया है। आप जैसा उचित समझे करें। जनमेजय ने कहा, मंत्रियों, तक्षक के डसने से वृक्ष का राख की ढेरी हो जाना और फिर उसका हरा हो जाना बड़े आश्चर्य की बात है। यह बात आप लोगों से किसने कही? अवश्य तक्षक ने बड़ा अनर्थ किया। यदि वह ब्राह्मण को धन देकर ना लौटा देता तो काश्यप मेरे पिता को भी जीवित कर देते। अच्छा मैं इसको, इसका दंड दूँगा। पहले आप लोग इस कथा का मूल तो बतलाइए। तो मंत्रियों ने कहा, महाराज, तक्षक ने जिस वृक्ष को डसा था, उस पर पहले से ही एक मनुष्य सूखी लकड़ियों के लिए चढ़ा हुआ था। यह बात तक्षक और काश्यप दोनों में से किसी को भी मालूम नहीं थी। तक्षक के डसने पर वृक्ष के साथ वह मनुष्य भी भस्म हो गया था। काश्यप के मंत्र प्रभाव से वृक्ष के साथ वो भी जीवित हो गया। तक्षक और काश्यप की बातचीत उसी ने सुनी थी और वहाँ से आकर हम लोगों को सूचित की थी। अब आप हम लोगों का देखा सुना जानकर जो उचित हो वो कीजिए। उग्र श्रवा जी कहते हैं शौनक आदि ऋषियों, आपने पिता की मृत्यु का इतिहास सुनकर जन्मेजय को बड़ा दुख हुआ। वे क्रोध होकर हाथ से हाथ मलने लगे। शोक के कारण उनकी लंबी और गर्म सांस चलने लगी। आँखें आँसू से भर गई। वे दुख, शोक तथा क्रोध से भरकर आँसू बहाते हुए शास्त्रोक्त विधि से हाथ में जल लेकर बोले, मेरे पिता किस प्रकार स्वर्गवासी हुए? ये बात मैंने विस्तार के साथ सुननी है, जिसके कारण मेरे पिता की मृत्यु हुई है। उस दुरात्मा तक्षक से बदला लेने का मैंने पक्का निश्चय कर लिया है। उसने स्वयं मेरे पिता का नाश किया है। श्रृंगी ऋषि का शाप तो एक बहाना मात्र है। इस बात का प्रत्यक्ष प्रमाण ये है कि उसने काश्यप ब्राह्मण को जो विष उतारने के लिए आ रहे थे और जिनके आने से मेरे पिता अवश्य जीवित हो जाते, धन देकर लौटा दिया। यदि हमारे मंत्री काश्यप ब्राह्मण का अनुनय विनय करते और वे अनुग्रह पूर्वक मेरे पिता को जीवित कर देते तो इससे उस दुष्ट की क्या हानि होती? ऋषि का शाप पूरा हो जाता और मेरे पिता जीवित रह जाते। मेरे पिता की मृत्यु से सारा अपराध तक्षक का ही है, इसलिए मैं उससे अपने पिता की मृत्यु का बदला लेने का संकल्प करता हूँ। मंत्रियों ने महाराज जन्मेजय की इस प्रतिज्ञा का अनुमोदन किया। अब राजा जन्मेजय ने पुरोहित और ऋत्विकों को बुलाकर कहा, दुरात्मा तक्षक ने मेरे पिता की हिंसा की है। आप लोग ऐसा उपाय बताइए जिससे मैं बदला ले सकूँ। क्या आप लोग ऐसा कर्म जानते हैं जिससे मैं उस क्रूर सर्प को धधकती आग में होम सकूँ?
तो ऋतिज्ञों ने कहा, राजन, देवताओं ने आपके लिए पहले से ही एक महायज्ञ का निर्माण कर रखा है। यह बात पुराणों में प्रसिद्ध है। उस यज्ञ का अनुष्ठान आपके अतिरिक्त और कोई नहीं करेगा, ऐसा पुराणकों ने कहा है, और हमें उस यज्ञ की विधि मालूम है। ऋत्विज्ञों की बात सुनकर जन्मेजय को विश्वास हो गया कि निश्चय ही अब तक्षक जल जाएगा। राजा ने ब्राह्मणों से कहा, मैं वे यज्ञ करूँगा, आप लोग इसके लिए सामग्री संग्रह कीजिए। विदज्ञ ब्राह्मण शास्त्र विधि के अनुसार यज्ञ मंडप बनाने के लिए ज़मीन नाप ली, यज्ञशाला के लिए शेष मंडप तैयार कराया और राजा जन्मेजय यज्ञ के लिए दीक्षित हुए। इसी समय एक विचित्र घटना घटित हुई। किसी कला कौशल के पारंगत विद्वान, अनुभवी एवं बुद्धिमान सोत ने कहा, जिस स्थान और समय में यज्ञ मंडप मापने की क्रिया प्रारंभ हुई थी, उसे देखकर यह मालूम होता है कि किसी ब्राह्मण के कारण यह यज्ञ पूर्ण नहीं हो सकेगा। राजा जन्मेजय ने यह सुनकर द्वारपाल से कह दिया कि मुझे सूचना कराए बिना कोई मनुष्य यज्ञ मंडप में ना आने पावे। अब सर्व यज्ञ की विधि से कार्य प्रारंभ हुआ। ऋत्विक अपने अपने काम में लग गए। ऋत्विकों की आँखें धुएँ के कारण लाल लाल हो रही थी। वे काले काले वस्त्र पहनकर मंत्रोच्चारण पूर्वक हवन कर रहे थे। उस समय सभी सर्प मन ही मन कांपने लगे। अब बेचारे सर्प तड़पते, पुकारते, उछलते, लंबी सांस लेते, पूंछ और फनों से एक दूसरे को लपेटते आग में गिरने लगे। सफ़ेद, काले, नीले, पीले, बच्चे, बूढ़े सभी प्रकार के सर्प चिल्लाते हुए टपा टप आग के मुँह में गिरने लगे। कोई चार कोस तक लंबे, कोई कोई गाय के कान बराबर लंबे सर्प ऊपर ही ऊपर कुंड में आहुति बन रहे थे। सर्प यज्ञ में च्यवन वंशी चंड भार्गव होता थी। कोच उद्गाता जैमिनी ब्रह्मा तथा शांगरव और पिंगल अधर्व्यु थे। एम पुत्र शिष्यों के साथ व्यास जी उद्दालक, प्रमथक, श्वेतकेतु, असित, देवल आदि सदस्य थे। नाम ले लेकर आहुति देते ही बड़े बड़े भयानक सर्प आकर अग्निकुंड में गिर जाते थे। सर्पों की चर्बी और मेद की धाराएँ बहने लगी। बड़ी तीखी दुर्गंध चारों ओर फैल गई और सर्पों की चिल्लाहट से आकाश गूंज उठा। यह समाचार तक्षक ने भी सुना। वह भयभीत होकर देवराज इंद्र की शरण में गया। उसने कहा, देवराज, मैं अपराधी हूँ। भयभीत होकर आपकी शरण में आया हूँ। आप मेरी रक्षा कीजिए। तो इंद्र ने प्रसन्न होकर कहा, मैंने तुम्हारी रक्षा के लिए पहले से ही ब्रह्मा जी से अभयवचन ले लिया है। तुम्हें सर्वयुग से कोई भय नहीं, तुम दुखी मत हो। इंद्र की बात सुनकर तक्षक आनंद से इंद्र भवन में ही रहने लगा।
उग्र श्रवा जी कहते हैं, जनमेजय के यज्ञ में सर्पों का हवन होते रहने से बहुत से सर्प नष्ट हो गए। केवल थोड़े से ही बच रहे। इससे वासुकी नाग को बड़ा कष्ट हुआ। घबराहट के मारे उनका हृदय व्याकुल हो गया। उन्होंने अपनी बहन जरत्कार से कहा, बहन, मेरे अंग अंग जल रहा है, दिशाएँ नहीं सूझती, चक्कर आने के कारण बेहोश सा हो रहा हूँ, दुनिया घूम रही है, कलेजा फट रहा है, मुझे ऐसा दिख रहा है कि अब मैं भी विवश होकर इस धधकती आग में गिर जाऊँगा। इस यज्ञ का यही उद्देश्य है। मैंने इसी समय के लिए तुम्हारा विवाह जरत्कारु ऋषि से किया था। अब तुम हम लोगों की रक्षा करो। ब्रह्मा जी के कथन के अनुसार तुम्हारा पुत्र आस्तिक इस सर्प यज्ञ को बंद कर सकेगा। ये बालक होने पर भी श्रेष्ठ वेदवेता और वृद्धों का माननीय है। अब तुम उनसे हम लोगों की रक्षा के लिए कह दो। अपने भाई की बात सुनकर ऋषि पत्नी जरत्कारों ने सब बात बतलाकर नागों की रक्षा के लिए आस्तिक को प्रेरित किया। आस्तिक ने माता की आज्ञा स्वीकार करके वासुकी से कहा, नागराज, आप मन में शांति रखिए। मैं आपसे सत्य सत्य कहता हूँ कि उस शाप से आप लोगों को मुक्त कर दूँगा। मैंने हास विलास में भी कभी असत्य भाषण नहीं किया है, इसलिए मेरी बात झूठ मत समझो। मैं अपनी शुभ वाणी से राजा जन्मेजय को प्रसन्न कर, कर लूँगा और वह यज्ञ बंद कर देगा। मामा जी, आप मुझ पर विश्वास कीजिए। इस प्रकार वासुकी नाग को आश्वासन देकर आस्तिक सर्पों को मुक्त करने के लिए यज्ञशाला में जाने के उद्देश्य से चल पड़े। उन्हें वहाँ पहुंचकर देखा कि सूर्य और अग्नि के समान तेजस्वी सभा सदस्य यज्ञशाला भरी है। द्वारपालों ने उन्हें भीतर जाने से रोक दिया। आवे भीतर प्रवेश पाने के लिए यज्ञ की स्तुति करने लगे। उनके द्वारा यज्ञ की स्तुति सुनकर जन्मेजय ने उन्हें भीतर आने की आज्ञा दे दी। आस्तिक यज्ञ मंडप में जाकर यजमान, ऋत्विक, सभासद तथा अग्नि की ओर भी स्तुति करने लगे। आस्तिक के द्वारा की गई स्तुति सुनकर राजा, सभासद, ऋत्विक और अग्नि सभी प्रसन्न हो गए। सबके मनोभाव को समझकर जन्मेजय ने कहा, यद्यपि यह बालक है फिर भी बात अनुभवी वृद्धों के समान कर रहा है। मैं इसे बालक नहीं वृद्ध मानता हूँ। मैं इस बालक को वर देना चाहता हूँ। इस विषय में आप लोगों की क्या सम्मति है? तो सभासदा ने कहा, ब्राह्मण यदि बालक हो तो भी राजाओं के लिए सम्मान्य है। यदि वह विद्वान हो तब तो कहना ही क्या है। अतः आप इस बालक को मुँह मांगी वस्तु दे सकते हैं। तो जन्मेजय ने कहा, आप लोग यथाशक्ति प्रयत्न कीजिए कि मेरा ये कार्य समाप्त हो जाए और तक्षक नाग अभी यहाँ आ जाए। वही तो मेरा प्रधान शत्रु है। तो ऋद्दिज्ञों ने कहा, अग्निदेव का कहना है कि तक्षक भयभीत होकर इंद्र के शरणागत हो गया है।
इंद्र ने तक्षक को अभेदान भी दे दिया है। तो जन्मेजय ने कुछ दुखी होकर कहा, आप लोग ऐसा मंत्र पढ़कर हवन कीजिए कि इंद्र के साथ तक्षक नाग आकर अग्नि में भस्म हो जाए। जन्मेजय की बात सुनकर होता ने आहुति डाली। उसी समय आकाश में इंद्र और तक्षक दिखाई पड़े। इंद्र तो उस यज्ञ को देखकर बड़ा ही घबरा गए और तक्षक को छोड़कर चलते बने। तक्षक क्षण क्षण अग्नि ज्वाला के समीप आने लगा। तब ब्राह्मण ने कहा, राजन, अब आपका काम ठीक हो रहा है। इस ब्राह्मण को वर दे दीजिए। जन्मेजय ने कहा, ब्राह्मण कुमार, तुम्हारे जैसे सत्पात्र को मैं उचित वर देना चाहता हूँ। तुम तुम्हारी जो भी इच्छा हो, प्रसन्नता से मांग लो। मैं कठिन से कठिन वर भी तुम्हें दूँगा। आस्तिक ने यह देखकर कि अब तक्षक अग्निकुंड में गिरने ही वाला है। अवसर से लाभ उठाया, उन्होंने कहा, राजन, आप मुझे यही वर दीजिए कि आपका ये यज्ञ बंद हो जाए और उसमें गिरते हुए सर बच जाएँ। इस पर जन्मेजय ने कुछ अप्रसन्न होकर कहा, समर्थ ब्राह्मण, तुम सोना, चांदी, गौ और दूसरी वस्तुएँ इच्छा अनुसार ले लो। मैं चाहता हूँ कि यज्ञ बंद ना हो। आस्तिक ने कहा, मुझे सोना, चांदी, गौ अथवा कोई भी वस्तु नहीं चाहिए। अपने मातृकुल के कल्याण के लिए मैं आपका यज्ञ ही बंद कराना चाहता हूँ। जन्मेजिक ने बार बार अपनी बात दोहराई, परंतु आस्तिक ने दूसरा वर मांगना स्वीकार नहीं किया। उस समय सभी वेदज्ञ सदस्य एक स्वर से कहने लगे, ये ब्राह्मण जो कुछ माँगता है वही इसको मिलना चाहिए। तो शौनक जी ने पूछा सूर्यनंदन इस यज्ञ में तो बड़े विद्वान ब्राह्मण थे, किंतु आस्तिक से बात करते समय तो तक्षक अग्नि में नहीं गिरा, इसका क्या कारण हुआ? क्या उन्हें वैसे मंत्र ही नहीं सूझे? तो उग्रश्रवा जी ने कहा, इंद्र के हाथों से छूटते ही तक्षक मूर्छित हो गया। आस्तिक ने तीन बार कहा, ठहर जा ठहर जा ठहर जा। इसी से वह आकाश और पृथ्वी के बीच में लटका रहा और अग्निकुंड में नहीं गिरा। शौनक जी, सभासदों के बार बार कहने पर जन्मेजय ने कहा अच्छा आस्तिक की इच्छा पूर्ण हो, ये यज्ञ समाप्त करो, आस्तिक प्रसन्न हो। हमारे सूद ने जो कहा था, वह भी सत्य हो। जन्मेजय के मुँह से यह बात निकलते ही सब लोग आनंद प्रकट करने लगे। सभी को प्रसन्नता हुई। राजा ने ऋत्विक और सदस्यों को तथा जो अन्य ब्राह्मण वहाँ आए थे, उन्हें बहुत दान दिया। जिस सूत ने यज्ञ बंद होने की भविष्यवाणी की थी, उसका भी बहुत सत्कार किया। यज्ञांत का अभृत स्नान करके आस्तिक का खूब स्वागत सत्कार किया और उन्हें सब प्रकार से प्रसन्न करके विदा किया। जाते समय जन्मेजय ने कहा, आप मेरे अश्वमेध यज्ञ में सभासद होने के लिए पधारिएगा।
आस्तिक ने प्रसन्नता से तथा अस्तु कहा। तत्पश्चात अपने मामा के घर जाकर अपनी माता जरत्कारु आदि से सब समाचार कह सुनाया। उसमें वासुकी नाग की सभा यज्ञ से बचे हुए सर्पों से भरी हुई थी। आस्तिक के मुँह से ये समाचार सुनकर सर्प बहुत प्रसन्न हुए। उन्हें उन पर प्रेम प्रकट करते हुए कहा, बेटा, तुम्हारी जो इच्छा हो वर मांग लो। वे बार बार कहने लगे, बेटा, तुमने हमें मृत्यु के मुँह से बचा लिया। हम तुम पर प्रसन्न है, कहो तुम्हारा कौन सा प्रिय कार्य करें? तो आस्तिक ने कहा, मैं आप लोगों से वर माँगता हूँ कि जो कोई सायकाल और प्रातःकाल प्रसन्नता का पूर्वक इस धर्म में उपाख्यान का पाठ करे, उसे सर्पों से कोई भय नहीं हो। ये बात सुनकर सभी सर्प बहुत प्रसन्न हुए। उन लोगों ने कहा, प्रियवर, तुम्हारी ये इच्छा पूर्ण हो। हम बड़े प्रेम और नम्रता से तुम्हारा मनोरथ पूर्ण करते रहेंगे। जो कोई असित, अर्तिमान और सुनीत मंत्रों में से किसी एक का दिन या रात में पाठ करेगा, उसे सर्पों से कोई भय नहीं होगा। वे मंत्र क्रमशः ये हैं, यो जरत कारुणा जातो जरत्कारु महायशा, आस्तिक सर्प सत्रे वा पन्नगान यो अभय रक्षित तम समरंतम महाभागा नामा हिंसतम अर्थ। अर्थात जरत्कारु ऋषि से जरत्कारु नामक नाग कन्या में आस्तिक नामक यशस्वी ऋषि हुए। उन्होंने सर्प यज्ञ में तुम सर्पों की रक्षा की थी। महाभाग्यवान सर्पों, मैं उनका स्मरण कर रहा हूँ। तुम लोग मुझे मत डसो। सर्प अब सर्प भद्रम ते गच्छ सर्प महाविष। जन्मे जयस्य यज्ञान्ते आस्तिक वचनम समर। अर्थात, हे महाविषधर सर्प, तुम चले जाओ, तुम्हारा कल्याण हो। अब तुम जाओ, जनमेजय के यज्ञ की समाप्ति में आस्तिक ने जो कुछ कहा था उसका स्मरण करो। आस्तिकस्य वचा श्रुत्वा या सर्पो न निर्वितते श्रद्धा विद्यते मूर्धिन शिंश वृक्ष फलम यथा। अर्थात जो सर्प आस्तिक के वचन की शपथ सुनकर भी नहीं लौटेगा, उसका फन शीशम के फल के समान सैकड़ों टुकड़े हो जाएगा। धार्मिक शिरोमणि आस्तिक ऋषि ने इस प्रकार सर्प यज्ञ से सर्पों का उद्धार किया। शीर का प्रारब्ध पूरा होने पर पुत्र पौत्र आदि को छोड़कर आस्तिक स्वर्ग चले गए। जो आस्तिक चरित्र का पाठ या श्रवण करता है, उसे सर्पों का भय नहीं होता है।